Delhi में 12 मई का मतदान पूरा हो चुका है। दिल्ली कांग्रेस अध्यक्ष sheila dikshit हैं हमारे साथ में। अमूमन शीला मैम 2 बजे के करीब आप रैली करके या दौरा करके लौट रही होती थी, अब कल मतदान हो गया है, रिलैक्स मोड में है, आराम में है, मुस्कुरा रही हैं। सुबह कैसी बीत रही है, क्योंकि रोज़ तो व्यस्त कार्यक्रम आपका रहता था।
मुस्कुरात तो मैं जब भी थी जब व्यस्त कार्यक्रम था, लेकिन आज भी मुस्कुरा रही हूँ क्योंकि एक ब्रेक मिला है और इत्मीनान है बस।
शीला मैम, बीते 15-20 दिन जितना चुनाव प्रचार आपने किया, आप सुबह भी रैली में निकल जाती थीं, देर शाम तक 3 रैलीज़ को संबोधित करती थीं। अब उसके बाद में अब सिर्फ 23 मई तक अब क्या रूटीन रहने वाला है sheila dikshit का? इतना व्यस्त कार्यक्रम और अब इन दिनों कोई काम नहीं है, अब क्या रूटीन रहेगा sheila dikshit?
मेरे पास बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, वो आते रहते हैं, मैं जाती रहती हूँ। आज कहीं ना कहीं राउंड करूँगी। मेरी बहन यहाँ रहती है, मेरी बेटी पास आ जाती है, मेरा बेटा है यहाँ, तो मेरे को बोर्डम नहीं कभी होता। और अगर जो कुछ होता भी है तो मैं कुछ ना कुछ पढ़ लेती हूँ या कर लेती हूँ, उसमें मन निकल जाता। I am never bored and I am never get the feeling कि मैं अपने पर कोई वो देखूँ अपने लिए। I am happy as I am.
Ma'am, दूसरी बात यह है कि बहुत समय के बाद में आपने अपने ये विधानसभा चुनाव, आपने लोकसभा चुनाव आपने लड़ा है, विधानसभा चुनाव के बाद में मैम कैसा ये चुनाव आपके मुताबिक रहा? sheila dikshit के मुताबिक, जो दिल्ली की सीएम रही हैं, कद्दावर नेता हैं कांग्रेस की, मैम बयानबाजी हुई, राजीव गांधी को लेकर बयान दिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, अरविंद केजरीवाल ने और आम आदमी पार्टी ने आपकी सेहत के ऊपर एक जो है ट्वीट के जरिए र्यूमर फैलाई, तो मैम आप कैसे इस पूरे चुनाव को आपने देखा sheila dikshit की नज़र से?
देखिए, लेवल जो चुनाव का होना चाहिए वो लेवल गिर गया है। अब उस पर अडेप्ट करना अपने आप को आसान नहीं है, लेकिन किया जब हो रहा है तो हो रहा है। लेकिन और ताज्जुब और थोड़ी सी दुख ये लगता है कि प्रधानमंत्री डाउनवर्ड्स ये सब हो रहा है। प्रधानमंत्री इससे अबव रहते तो अच्छा लगता, लेकिन प्रधानमंत्री भी उसमें लग गए, फैमिली को अटैक करे। अरे भाई, आपका काम है कि देश को संभालना, फैमिली को अटैक करना नहीं होता है।
मैम आप दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष भी हैं, अब मैं आपसे सवाल सीधे पूछता हूँ, दिल्ली में विधानसभा चुनाव भी 8 महीने बाद आने वाले हैं, तो ऐसे में sheila dikshit, जैसा कि आप कह रही हैं आप कभी बोर नहीं होती हैं, कभी न शांति से नहीं बैठती, sheila dikshit हमेशा काम करती रहती हैं, तो विधानसभा चुनाव के मद्देनज़र लोकसभा चुनाव में आप रात में 12 बजे सोई, सुबह 7 बजे उठी हैं, अब विधानसभा चुनाव के मद्देनज़र sheila dikshit अब क्या तैयारियाँ अपनी शुरू करने वाली हैं आपको?
विधानसभा चुनाव आ जाए पहले तो ये चुनाव का रिजल्ट ख़त्म हो जाए, उसके बाद में उसके बारे में सोचेंगे क्या परिस्थिति उठती है, क्या होता है, क्योंकि उस वक्त भी हमें सतर्क रहना पड़ेगा, एक्टिव रहना पड़ेगा। और हमारे पास बहुत अच्छे अच्छे कैंडिडेट्स हैं। कांग्रेस में लोगों के क्या कहते हैं, टैलेंट की कमी नहीं है।
सातों सीटों पर कितना मैम विश्वस्त मानकर चल रही हैं, सातों सीटों पर कितना sheila dikshit को भरोसा है?
देखिए, मेरे को तो भरोसा, मैं तो सातों को देखती हूँ, और ये सोचना कि भाई ये दो आ जाएंगे ये चार नहीं आएंगे, वो उस पर मैं बिलीव नहीं करती हूँ। मैं समझती हूँ सबके लिए हमें काम करना चाहिए और सबकी हमें आशा है कि सभी जीतेंगे, क्योंकि आखिर और जो कैंडिडेट्स चुने गए हैं वो सोच समझ के चुने गए हैं और जीतने के लिए चुने गए। और हम अभी से ही कह दें कि ये तो हार रहा है और वो जीत रहा है, मेरे ख्याल में वो सही नहीं होगा, won't be proper.
Sheila Dikshit साफ तौर पर कहती हुई कि उम्मीद है सातों सीटों के लिए और फिलहाल sheila dikshit अपने घर पर इन दिनों विश्राम।